वहीं हर साल विश्वक खाद्य सुरक्षा दिवस पूरी दुनिया में मनाया जाता है ताकि खाद्य सुरक्षा के प्रती लोगों को जागरुक किया जा सके लेकिन गौलियर चंबल अंचल आज भी मिलावट खोरों की जकर में बना हुआ है ऐसा हम इसे लिए कह रहे हैं क्योंकि खाद्य पधार्थों के सुरक्षा पर सवालिया निशान उठ रहे हैं बीते एक साल में 1354 सेंपल खाद विभाग की ओर से लिए गए थे जिनके जाज में 262 सेंपल मानक पर खरे नहीं उतरे इस पूरे मामले को लेकर जीले के फूट सेफटी डी ओ सी एम एचो का दावा है कि शासन के निदेश पर ग्वालियर चंबल अंचल पर और अंचल भर में लगातार कड़ी कारिवाई की जा रही है वहीं मिलावट खोरों पर जुर्माना भी लगाया जा रहा है इस समय मत प्रदियस में साहिद है अपने तौपर हैं दूद दूद से प्रटप्तिल संपल अपन ले रहे हैं दिशे सा धिहान अपने चलाया दूद के लावट के लिए जब धी हाई को प्रेश चलाता है माननी अपने उच्छ नहाई धीज जोना रहे हैं आध्या चाब उसका प्रटिंग कर रहा है ते उसके बाद हम लोगों ने मसाले पर बहुत बड़ी कारवाईयां की हैं मावाती उपर बहुत बड़ी कारवाई की हैं तो नहीं आठ हमारे ने पूदिंग प्रक्तार हैं तीनों आठों के आठ पचीज चंकल करती महा के साथ चाहएं तो उस कारवाई में जो सरुष्टन निकल लाए है या अनसेफ निकल लाए है उनी तलहा हम लोगो कारवाई चाथते और उनको दंड़ात्मा कारवाई के लि